ओम नम भगवती वासू देवाए मैं आचारे आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ मैं त्रो इस वीडियो में मैं चर्चा करूँगा सुरिग्रन जो की साल 2021 का आखरी सुरिग्रन 4 दिसंबर को लगनी वाला है यह सुरिग्रन भारत के किस हिसे में दिखाई देगा जिसका सही समय सूतकाल और गर्वती महिलाओं को बरती जाने वाली महत्मुन सावधानी के बारे में आपको बताने वाला हूँ क्योंगी यह सुरिग्रन मान्यताओं के अनुसार बहुती सावधानी रखनी की जुरत होती है ऐसे मैं मित्रूं अगर आपको भी अपने सहर या जीले का जानना है सुतकाल और सुरिग्रन का समय तो आप अपने सहर का या जीले का नाम जरूर लिखें इसी के साथ मैं आचारी जी आपको बताऊंगा कि यह भारत में लगेगा या नहीं गर्वती महिलाओं को सावधानी रखनी होंगी या नहीं इसका सही समय सुतकाल कौन सा रहेगा इन सभी के बारे में आपको बताऊंगा सारी जानकारी विस्तार से आप किस प्रकार से भगवान की पूजा उपास न कर सकते हैं और किस प्रकार से आपको मंत्रो का उचारण करना होगा मित्रों इन सभी के बारे में आपको बताएंगे उससे पहले वीडियो को लाइक करगे चैनल को सस्क्राइब अबसे कर लें ताकि रोजाना ऐसी ही रोचक जानकारियां आपको समय से मिल सके मित्रों आप लोगों को 4 दिसंबर सनिवार के दिन लगने वाला यह सूरीगरन साल 2021 का आखरी सूरीगरन रहेगा और माननाताओं के अनुसार सूरीगरन गरवत्ती महिलाओं के लिए नसुब प्रभाव देने वाला है इसलिए गरहन की अवदी में घर में रहने की सला दी जा करने से बचना चाहिए इससे गरवश्त सिसु को सारीरिक तो सो सकता है सूरीगरन के दोरान गरवत्ती को सोना खाना पीना और सजना सबरना नहीं चाहिए और मैं आचार आप लोगों को बता दू किस दोरान देवि मंत्रु का उचारन करना चाहिए और गरहन के दुस्प्र दिरोग होने की असंका होती हैं सुरिग्रण के दोरान मांची ग्रूप से मंतर जाप का बड़ा ही महत्पू होता है गरवत्ती महलाओं को इस दोरान मंतर जाप कर गए अपनी सहित अपने सिसू की रक्षा कर सकती हैं यसे स्वेंग और गरवस्त सिसू के सरीर को और कोई भी नकरात्मक इफ्यक्ट नहीं पड़ेगा। मित्रों आप लोगों को इस्तोरान भगवान स्रीय रिविश्णुजी के मंत्रु का उचारन करना चाहिए। आप सुरिय के मंत्रू का उचारन कर सकते हैं और आप विभिन्द प्रकार के हनुमान चलिसाओं को आप पढ़ सकते हैं मित्रों बाई ये जानते हैं ये सुरी ग्रहन का सही समय सुतकाल कौन सा रहने वाला है तो मित्रों आप लोगों की जानकारी के बता दूं ये सुरी ग्र सट मिनट से फ्रारम वहोगा जो कि तीन बज कर सियालिस मिनट तक रहेगा यह सूरीगरन साल दोजर इकिस का आखरी सूरीगरन है तो मित्रों ऐसे में आपको सतर गरहने के जुरूत होंगे अगर आप ही अपने सहर का जानना चाहते हैं तो आप सहर का नाम कमेंट बॉक्स में जरू लिखेंगे